बुरानपुर जुले के खकनार की तुखईधट उपमंडी में लगभग 20,000 कुंटल मक्का का स्टॉक व्यापारियों द्वारा रखा गया है लेकिन ये स्टॉक कैसे आया और किसकी अनुमती से जमा किया गया इसे लेकर कई सवाल उठ रहे हैं दरसल मंडी परिसर में मौझूद मक्का किसानों ने नहीं बेचा क्योंकि मंडी में किसान या व्यापारियों के बीच कोई भी लेंदेन होते नहीं देखा गया मंडी निरिक्षा के स्विशर में सपश्च जानकारी भी नहीं दे रहे हैं किसानों के नामों और सूची की मांग करने पर उन्होंने मंडी सचफ से बात करनी की बात कही। बताया जा रहा है कि ये मक्का उन व्यापारियों का है जिन्होंने बाहर से मक्का खरीद कर यहां रखा है। क्योंकि उनके पास स्टॉक रखने के लिए पर्याप्त जगा नहीं है। वियापावियों द्वारा मक्का महीनों तक मंडी में जमा रखा जाता है। उन्हें इसका 10 रुपए बोवे का किराया भी देना होता है। बतादे कि इस समय मक्का, कपास और सोयबीन के बड़े पैमाने पर खरीदी हो रही है। अगरुक में भी देखा गया जहां मंडी टाक्स बचाने के चकर में बाहर की खरीदी की जाए। जो मंडी में अभी मक्का रखा सब टेक्स परेड है। मंडी वार रूट सब्सक्राइब निला में हो रही है। मंडी बूट बाहर बाहर भी करते हैं तो अगर देखा जया तो यहां बिल रहे है। यह समय लई शोड़केきます। मंदी लईसेन काह है लेकिन डिपारी का ग'll morning a Рो ज兩व करते हैं। कहा खरीजी करते हैं। अब हरी जाका है। यहां भी करते हैं तो फ़ह पेटी करते हैं घर पे हो जाती है明ाँ और इहां लांके शुकर ान्थ कमाल हमाद अचा तौ फर उसकी रशाइदी मां ररे खार्ट रखए ट रिख्ट सिime गळी झालते हैं अच्छा अच्छा संगादेस एक मामला आपके दर संग्यान में लाया है कि मंदी में किसान माद उत्राइने कर रहे हैं आपड़े कोशेदे कर ले हैं मैं मंदी सेकेट्री जो भी वहां से उत्रवारी है इसे बात करके असी स्विश्टिक पर स्वस्टिक रहा है